नमस्कार आप लोग देख रहें चैनल वन आपको बताते चले जमू कश्मीर में लगातार मौसम बदल रहा है मई में ही नवंबर वाली सर्दी का लोगों को एसास हो रहा है शनिवार को एक बार फिर से बारिश और ओला विष्टी के चलते जमू कश्मीर में सर्दी जो है वो हुई जिसके बाद दुकांदार आनन फानन में अपना समान समेटने में लग गए जो लोग घरों के बाहर थे वर्शा से बचने के लिए जो जहां था वहीं रुग गया वर्शा कुछ कम हुई तो बाहर निकले लोगों ने घरों की तरफ रुखिया जिससे बजार की रोनक गाई हुई और इसके साथी साथ जो है बिजली की आपूरती नेटवर्ग भी जो है वो काफी प्रभावित रहा तेज रफतार हवा से बिजली के खंबे और तार भी तूटके इसके साथी कई जगाव पर पेड़ और उसके तने तूटकर गिनने की वज़े से लाईने खरा ना रहेगा प्रटको के लिए जुक् incentiv बिभाग ने यह गाईडलान जारी कि है कि वह अपने साथ जो है वह गरम कपड़े वी साथ लेकर करे चले और साथी साथ खान पान का वी जुश्मान है उसको भी साथ लेकर कर चले और जो लोग जमो कश्मिर शरीनगर राज मार पर कि याट्रा कर रहा है उन से भी अपील है कि जब भी वो अपनी यात्रा शुरू करे तो एक बार जो है वो ट्रैफिक एंट्रॉल रूम् से कन्फर्म करने कि या रास्ता जो है वो खुला है या बंद है क्योंकि तेज हवा और आंथी और साथी साथ बारिस और ओला विष्टी के कारण जो है वो राजमार जो है वो कई बार जो है वो परभावित रहता है लेकिन एक बड़ी अपडेट कि आने वाले कुछ दिनों में मौसम जो है इसी दरेका रहने वाला है